हाई एवरिवन मैं हूँ नीलोफर मस्ती विद ग्रस्टी चानल में आपका स्वागत करती हूँ आज हम हमारे इस वीडियो में आपके साथ शेयर करने वाले हैं अपने घर पर ही बिल्कुल आसानी से बहुत कम खर्ज और बहुती कम समय में आपकी इस तरीके से अपनी मेथी उगा सकते हैं यह मेथी सिर्फ 25 दिन में हर्वेस्टिंग के लिए तैयार हो जाती है तो आज हम आपके लिए मेथी की सीड्लिंग से लेकर हर्वेस्टिंग तक का वीडियो शेयर कर रहे हैं यह है 100 ग्राम मेथी यह है पहला दिन तो हम इस मेथी को पानी में भीगो के रख देंगे करीबन 12 गंटों के लिए 12 गंटों के बाद यह मेथी इस तरह से फूल जाती है देखिए अब हम इसे किसी कॉटन के कपड़े में इस तरह से पोटली बनाकर 24 गंटों के लिए किसी भी सेमी शेयर्ड एरिया में रख लेंगे 24 गंटों के लिए ऐसे ही छोड़ दें 24 गंटों के बाद का यह रिजल्ट आता है कि मेथी की दानों की जर्मिनेशन शुरू हो जाती है यह देखिए इस तरह से स्प्राउटिंग शुरू हो चुकी है तो चलते हैं अपने गार्डन की और हमने इस तरह से एक रो में हैं से इसमें सबसे पहले हम पानी छोड़ लेंगे पाइप के जरिये मैंने पानी डाल दिया अब इसमें यह मेथी के दाने जो जर्मिनेशन शुरू कर दिये हैं उन्होंने तो हम इसमें यह सब ही मेथी दाने डाल देते हैं लगभग सभी तरफ हमने एक जैसे डाने डाल दिये हैं इस पर एक मिट्टी की पतली लेयर बिचाएंगे जादा नहीं डालनी है मिट्टी इस मैथड से हमारी मेथी बहुत जल्दी ग्रो कर लेती है यह हमारा तीसरे दिन का रिजल्ट यह दीखिए हरी हरी पतियां निकल आई है यह हमारा छटे दिन का रिजल्ट आप देख सकते हैं माशालला हर तरफ हर्याली नजर आ रही है बहुत ही जल्द उग जाती है मेथी की भाजी नजदीक से दिखा देते हैं हम आपको इसकी ये दो पत्तिया नज़र आ रहे हैं देखिए ये है हमारा 12 दिन का रिजल्ट 12 दिन में ही बहुत ही अच्छी हर्याली हो चुकी है यह बीस वे दिन का रिजल्ट बीस दिन में ही बहुत ही अच्छी ग्रोथ हो चुकी है हमारी मेथी की बीच में कुछ हिस्सा मेरी बिल्लियों ने खराब कर दिया है हम इसे आज हार्वेस्ट नहीं करेंगे हम इसे पास दिन के बाद और थोड़ा बड़ा होने देते हैं और फिर हार्वेस्ट करेंगे ये लीजिए बिल्कुल तयार है हमारी हार्वेस्टिंग के लिए मेती की भाजी तो अब हम इसे हार्वेस्ट कर लेते हैं आज की सबजी बनाने के लिए थोड़ी सी तो आप भी आपकी सबजी आपने घर पर ही उगाए बिल्कुल और्गेनिक तौर पर हमने इसमें किसी भी खाद का उप्योग नहीं किया है बिल्कुल और्गेनिक तौर पर हमने ये मेथी की भाजी उगाई हुई है ना किसी chemical fertilizer का ना किसी fungicide या pesticide का इस्तेमाल किये बिना हमने ये मेथी की भाजी उगाई हुई है तो आप भी आपके गार्डन में या फिर किसी भी कंटेनर में या किसी भी गंबले में आपकी आप मेथी उगा सकते हैं इतनी सारी सब्जी मैं कल हार्वेस्ट करूंगी यह रही पूरी जब मैंने हार्वेस्ट कर ली है तो आप देख सकते हैं इसमें से मैंने कुछ बाटी भी हुई है पर यह इतनी सारी सब्जी हमने सिर्फ पांच रुपे में उगाई है बस पच्चेश जिना तो कैसी लगी आपको वीडियो प्लीज लाइक शेर सब्सक्राइब मैं चैनल थैंक यू